पिछले साल लॉकडाउन के दौरान जब सिनेमा हॉल बंद हो गए थे तो लोगों के लिए बंद घरों में ओटीटी प्लेटफॉर्म एक एंटरटेनमेंट का बड़ा मीडियम साबित हुआ। मगर इस प्लेटफॉर्म पर दिखाए जाने वाले कंटेंट ने पेरेंट्स को चिंता में डाल दिया। ओटीटी प्लेटफॉर्म पर दिखाए जाने वाले बहुत से कंटेंट ऐसे हैं जो बच्चों के लिहाज से नहीं हैं। लेकिन इसका मतलब यह नहीं है कि बच्चों को इन प्लेटफॉर्म से बिल्कुल दूर कर दिया जाए। इन प्लेटफॉर्म्स पर किड सेफ्टी के टूल्स भी मौजूद हैं, जिसकी मदद से कंटेंट को फ़िल्टर किया जा सकता है। तो आइए जानते हैं कि कैसे इन टूल्स का उपयोग करके हम इस ऐप को सेफ़ बना सकते हैं बच्चों के लिए।
तो यहाँ पे आपके पास एक तरीका है कि आप यूट्यूब किड्स का इस्तेमाल कर सकते हैं, जो कि आप प्ले स्टोर से इंस्टॉल कर सकते हैं, वो सिर्फ़ किड्स के लिए है। लेकिन अगर आप ये चीज़ नहीं करना चाहते और आप अपने ही यूट्यूब पे रिस्ट्रिक्शन लगाना चाहते हैं तो कैसे कर सकते हैं? तो इसके लिए आपको जो आपका प्रोफाइल आइकन है उस पर आपको प्रेस करना होगा। प्रेस करने के बाद अब आपको सेटिंग्स पे प्रेस करना होगा, देन आपको जर्नल पे प्रेस करना होगा और उसके बाद आपको रिस्ट्रिक्टेड मोड सबसे नीचे जाके मिलेगा, जो कि ग्रे कलर का है अभी। और जैसे ही आप उस पर प्रेस करेंगे वैसे ही वो हो जाएगा नीला रंग का। तो इसका मतलब ये है कि आपने रिस्ट्रिक्ट कर दिया कि कुछ ऐसी चीज़ें जो स्क्रॉलिंग में ना दिखें तो वो आपको नहीं दिखेंगी। लेकिन यहाँ पे ये भी कहा गया है कि जैसे कि ये जो डिवाइस है उसके लिए ये सेटिंग है, लेकिन अगर आप ब्राउज़र से अगर आप को तो आपको वहाँ पे ये चीज़, ये सेटिंग्स लागू नहीं मिलेंगी। तो आप ये सेटिंग्स यूट्यूब ब्राउज़र पे भी लगा सकते हैं। आपको बस वहाँ पर भी सेटिंग्स पे जाना है और रिस्ट्रिक्टेड मोड को ऑन कर देना है। अब हम बात कर लेते हैं अपने दूसरे ऐप की, जो है प्राइम वीडियो, अमेज़ॉन प्राइम जिसे बोलते हैं। तो उसको हमने खोलना है सबसे पहले। उसके बाद उसकी जो होम स्क्रीन है वो आ जाएगी। होम स्क्रीन में आप देख रहे हैं सबसे नीचे किनारे एक नीला रंग का आइकन बना होगा जिसमें लिखा होगा माय स्टफ। तो आपको उस पर प्रेस करना है। उस पर प्रेस करते ही आप एक दूसरी स्क्रीन पे पहुंच जाएंगे जिसके टॉप पे एक गियर आइकन है सेटिंग का, आपको उस पर प्रेस करना है। आप उसके बाद पहुंच जाएंगे एक अलग स्क्रीन पे जहां पे आपको पेरेंटल कंट्रोल्स दिखाई दे रहा है, आपको उस पर प्रेस करना है। अब इसके बाद आपको व्यूइंग रिस्ट्रिक्शंस पे प्रेस करना है। अब यहाँ पे अगर आपने आपने सब्सक्रिप्शन नहीं लिया है तो आपको पहले लेना पड़ेगा इस चीज़ के लिए, लेकिन अगर आप ऑलरेडी ले चुके हैं सब्सक्रिप्शन तो तब आप इस पे जाएंगे और आपको जो मैं आगे बता रही हूँ वो देखने को मिलेगा। आपको यहाँ पे डिफरेंट ऑप्शंस मिलेंगे कि जो किड्स हैं या फिर जो टीन्स हैं, जो यंग एडल्ट्स हैं, तो ये सब आप कौन किस किस टाइप की कैटेगरी की जो चीज़ें हैं अबव और बिलो वो आप चूज़ कर सकते हैं इस पे प्रेस करके, ठीक है। सपोज वीडियोस मैं देख पाऊँ तो मैंने यहाँ पे इस पे प्रेस कर दिया। अगर मैं टीन्स की वीडियोस चाहती तो मैं यहाँ पे थर्टीन प्लस पे प्रेस कर देती। अब यहाँ पे नीचे ऑप्शन दे रखा है अप्लाई टू these devices. अब जो भी सब्सक्रिप्शन है वो कुछ डिवाइसेस तक मौजूद रहता है, तो आप यहाँ पे ऑल सपोर्टेड डिवाइसेस पे जाके इस पे प्रेस कर सकते हैं, जिसमें कि सारी डिवाइसेस पे वही चीज़ सपोर्ट करे। लेकिन आप चाहते हैं नहीं नहीं सिर्फ इंडिविजुअल किसी पे चाहिए तो वो भी अवेलेबल है। ओके, देन आपका जो नेक्स्ट ऐप आता है वो है डिज्नी हॉटस्टार। अब देखते हैं इस पे कैसे हम सेटिंग्स लगाते हैं। यहाँ पे आप सबसे टॉप लेफ़्ट साइड पे आप तीन हॉरिजॉन्टल लाइंस जो हैं हैमबर्गर आइकन वो देख रहे हैं, आप उस पर प्रेस करिए। उस पर प्रेस करने के बाद आपको एक साइड में खुल जाएगा। तो यहाँ पे आप देख पा रहे हैं कि एक किड सेफ की तरफ ग्रे कलर का एक टॉगल बटन है जो अभी ऑन नहीं है। जैसे आप इसे प्रेस करेंगे ये ऑन हो जाएगा और जैसे ही आप इसे प्रेस करेंगे वैसे ही पीछे जो वीडियोस थी, जो भी चीज़ें थी वो हट के पूरी किड्स की बन जाएंगी और आप यहाँ पे सारा कंटेंट्स किड्स के रिगार्डिंग देख पाएंगे। तो ये था सबसे आसान तरीका इसमें हॉटस्टार प्लस डिज्नी वाला, बहुत मस्त चीज़ थी। अब हम बात कर लेते हैं ज़ी फाइव की। अगर आप ज़ी फाइव यूज़ करते हैं, इस ऐप को यूज़ करते हैं, इसमें काफ़ी सीरियल्स हैं और काफ़ी चीज़ें हैं और आप चाहते हैं कि आप इसमें सेफ्टी लगाएं चाइल्ड को लेके, तो आप क्या कर सकते हैं, आपको सबसे नीचे आप देखेंगे राइट साइड में सबसे आखिरी में मोर लिखा मिलेगा, आपको उस पर प्रेस करना है। जैसे ही आप उस पर प्रेस करेंगे आप सेटिंग्स पे पहुंच जाएंगे और सेटिंग्स पे पहुंच जाने के बाद आपको एक नई स्क्रीन मिलेगी, उस पर आपको लिखा मिलेगा पेरेंटल लॉक। तो आप उस पर क्लिक करेंगे, क्योंकि एक्चुअली मेरा सब्सक्रिप्शन नहीं है इस पर तो मुझे वो ऑप्शन नहीं दिखेगा। तो आपको वो अगर सब्सक्रिप्शन है तो आपको वो ऑप्शन ज़रूर दिखेगा और उसके बाद आपको वहाँ पे लॉगिन करने को कहा जाएगा। लॉगिन करने के बाद आप को यहाँ पे काफ़ी ऑप्शंस मिलेंगे कि आपको नो रिस्ट्रिक्शन चाहिए या रिस्ट्रिक्टेड 18 प्लस चाहिए या रिस्ट्रिक्टेड 13 प्लस चाहिए या रिस्ट्रिक्टेड ऑल चाहिए। तो ये आपके ऊपर है। अगर आप चाहते हो कि आप 13 प्लस का कंटेंट ना दे, देखो या फिर जो बच्चा है वो 13 प्लस के अबव का कंटेंट ना देखे, तो आप उस पर प्रेस कर देंगे और उसके बाद क्या होगा, कि जो है फोर डिजिट का जो पिन है वो आपको यहाँ पे डालना पड़ेगा, ठीक है। आपको यहाँ पे पिन डालना पड़ेगा और पिन डालने के तुरंत बाद ही वो जितनी वीडियोस जो पहले आ रही थी होम पे अब वो नहीं रहेंगी। अब वीडियो बदल के थर्टीन जो रिस्ट्रिक्टेड थर्टीन प्लस वाली वीडियोस उनके अंदर आती हैं वो ही रहेंगी, उनके क्लास की वीडियोस रहेंगी और पढ़ाई की वीडियोस रहेंगी। तो इससे ये रहेगा कि बच्चा के पास वो ऐप भी है और उसके बावजूद भी वो ऐसी चीज़ों से काफ़ी अलग है जो उसे नहीं देखनी चाहिए। तो I hope आपको ये काफ़ी हेल्पफुल लगी होगी। अगर ये हेल्पफुल हो तो थैंक यू फॉर वॉचिंग.